Hello everyone, Krisha creation में आपका स्वागत है। बारिश के मौसम में भुट्टा या sweet corn खाना सभी को अच्छा लगता है। आज हम बनाएंगे masala corn chaat. शाम की हल्की फुल्की भूख के लिए ये बेस्ट स्नैक है और हेल्दी भी है। तो चलिए शुरू करते हैं। मसाला sweet corn बनाने के लिए मैंने लिया है एक कटोरी फ्रोजन sweet corn. इसे अमेरिकन sweet corn भी कहते हैं। इस तरह से आपको फ्रोजन sweet corn का पैकेट बाज़ार से मिल जाएगा। आप किसी भी ब्रांड का sweet corn ले सकते हैं। इनको बॉईल करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। अगर आपके पास फ्रोजन sweet corn ना हो तो नॉर्मल भुट्टे के दानों को निकाल कर उन्हें पाँच से छः विसल दिलाकर यूज़ कर सकते हैं। अब पहले इनको बॉईल कर लेते हैं। मैंने एक पैन में पानी को बॉईल होने रख दिया था। अब इसमें आधा चम्मच नमक, थोड़ी सी हल्दी और एक चम्मच के करीब मक्खन डाल देंगे। मक्खन डालने से sweet corn में बटरी फ्लेवर आता है। अब इन सबको मिक्स कर लेंगे। हल्दी डालने से कॉर्न पर बढ़िया येलो कलर आता है और बटर डालने से कॉर्न का स्वाद बढ़ जाता है, इसलिए आप बटर ज़रूर डालें। पानी में बॉयल आ गया है। अब इसमें sweet corn डाल देंगे और हाई फ्लेम पर चार से पाँच मिनट इसे बॉईल कर लेंगे। चार से पाँच मिनट हो गए हैं। अब मैं आपको sweet corn दिखाती हूँ। ये अच्छे से फूल गए हैं, इसका मतलब कॉर्न अच्छे से बॉयल हो गए हैं। अब कॉर्न को एक छन्नी में निकाल लेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं कॉर्न बढ़िया येलो कलर के दिख रहे हैं। अभी ये गर्म है, इन्हें थोड़ा ठंडा होने देंगे। हमें इन्हें पानी डालकर ठंडा नहीं करना, बस थोड़ी देर ऐसे छोड़ देना है ताकि ये हल्के ठंडे हो जाएं, क्योंकि sweet corn चाट गर्म गर्म टेस्टी लगती है। अब एक बाउल लेंगे, उसमें half katori बारीक कटा प्याज डाल देंगे, half katori बारीक कटा टमाटर, half katori बारीक कटा खीरा, दो से तीन बारीक कटे हरी मिर्च। ये मोटी वाली मिर्च है, ये बिल्कुल भी तीखी नहीं है। अगर आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया डाल दूंगी। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे, जैसे वन फोर table spoon नमक। नमक हमने कॉर्न को बॉईल करते वक्त भी डाला था, इसलिए नमक थोड़ा ध्यान से डालें। थोड़ा सा काला नमक, थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ा सा Chat masala, थोड़ी सी लाल मिर्च और एक से दो चम्मच धनिया पुदीने की चटनी डाल देंगे। इससे चाट में बहुत ही तीखा और चटपटा फ्लेवर आता है। और आधा नींबू निचोड़ कर डाल देंगे, जिससे चाट चटपटी बनती है। अब इसमें बॉईल किए हुए sweet corn डाल दूंगी। अभी ये हल्के हल्के गर्म है। अब इन सबको मिक्स कर लेंगे। आप इस चाट में अगर और कोई वेजिटेबल या फ्रूट डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। आप इसमें स्प्राउट भी डाल सकते हैं। ये काफ़ी हेल्दी चाट है, आप इसे corn salad भी कह सकते हैं। चाट अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसे प्लेट में निकाल लेते हैं।
अक्सर बारिश के मौसम में कुछ चटपटा खाने को मन करता है, तो आप ये झटपट से बन जाने वाली masala corn की चाट बनाएं और चाट खाते खाते बारिश के मौसम का मज़ा भी लें। आप इस चाट को और भी टेस्टी बना सकते हैं, जैसे इस चाट पर अपने मनपसंद की कोई भी नमकीन डाल लें, थोड़ी सी चिप्स को क्रश करके डाल लें, इससे चाट और भी टेस्टी लगती है। और धनिया से डेकोरेट कर लें। आप इस चाट को ऐसे भी खा सकते हैं या फिर इस पर चीज़ को ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। बच्चों को चीज़ बहुत टेस्टी लगती है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें चीज़ डाल सकते हैं। ये टोटली ऑप्शनल है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि हमारी masala corn चाट कितनी टेस्टी बनी है। तो सिर्फ बारिश के मौसम में नहीं, बल्कि जब भी आपका मन कुछ चटपटा खाने को करे तो ये झटपट से बन जाने वाली masala corn चाट बनाएं और इंजॉय कीजिए। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.